राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको देवउठनी एकादशी की एक बहुत ही प्राचीन कहानी सुनाने जा रहे हैं। तो कहानी इस प्रकार है। एक राजा था, उसकी प्रजा बहुत सुखी थी। वे हर एकादशी को व्रत किया करते थे। उनके राज्य में एकादशी के दिन अनाज को ना तो बेचा जाता था, ना ही अनाज का प्रयोग खाने में किया जाता था। सारी प्रजा एकादशी का व्रत रखती थी, फलाहार किया करती थी। एक बार भगवान विष्णु जी ने उनकी परीक्षा लेने के लिए सोचा और एक सुंदर स्त्री का रूप धारण करके सड़क के किनारे बैठ गए। राजा की सवारी जब उधर से गुजरी तो उन्होंने उस स्त्री को देखा। उन्हें लगा, ये हमारे राज्य की तो लग नहीं रही है। तो वे सवारी से उतरे और उस स्त्री के पास गए। बोले, सुंदरी, क्या तुम्हें क्या कष्ट है, क्या दुख है जो तुम इस तरह से बैठी हुई हो? तब वह स्त्री बोली कि मुझे कोई दुख नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर किसी को नहीं जानती और ना ही कोई मेरा अपना है। इसी विचार में मैं यहाँ पर बैठी हूँ कि मैं कहाँ जाऊँ और क्या करूँ। तब राजा उसके रूप और सौंदर्य को देखकर उस पर मोहित हो गया और उन्होंने उस स्त्री को कहा कि चलो तुम मेरे राजमहल में चलो, मैं तुम्हार तुम्हारे साथ विवाह करूँगा। तब स्त्री ने कहा, मैं आपके साथ विवाह करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं, वो शर्तें आपको माननी पड़ेंगी। राजा बोला, आप अपनी शर्त बताइए, मैं आपकी हर शर्त को मानूँगा। तब भगवान जी जो स्त्री के रूप में थे वो बोले, जैसा मैं कहूँ आपको वैसा करना पड़ेगा। जैसी रसोई मैं बनाऊँ वो आपको ज़रूर खानी पड़ेगी। राजा इस बात के लिए मान गए और उन्होंने उस स्त्री को अपने महल में रख लिया। अगले दिन एकादशी का व्रत था। तब उसके राज्य में कोई भी अनाज का ना तो प्रयोग करता था ना ही बेचता था, लेकिन उस स्त्री ने राज्य में ढिंडोरा पिटवा दिया कि आज सभी लोग अनाज का प्रयोग करेंगे और अनाज की बिक्री भी करेंगे, जिससे राजा कुछ ना कर पाया क्योंकि वह वचन से बंधे हुए थे। तब उस स्त्री ने भोजन में मांस वगैरह बनाया, अन्न पकाया और राजा को भोजन करने के लिए कहा। राजा ने कहा, सुंदरी, आज मेरा एकादशी का व्रत है, मैं अन्न ग्रहण नहीं करूँगा। लेकिन स्त्री ने कहा, आपने मुझे वचन दिया था तो आपको यह भोजन ग्रहण करना पड़ेगा। राजा ग्रहण करने से मना करते हैं। तब स्त्री कहते हैं, अगर आप मना करते हो तो आपको अपने बड़े पुत्र का सिर काट कर मुझे देना पड़ेगा, तभी आप वचन से छूट पाएँगे। तब राजा बहुत ही चिंतित हुए और इसी सोच विचार में वे अपनी सबसे बड़ी रानी के पास गए। रानी ने अपने पति को चिंतित देखकर कहा, भगवान, अगर आप इतनी ही चिंता में हैं तो आप धर्म को मत छोड़िए, जो भी होगा देखा जाएगा। जैसा उस स्त्री ने कहा है, आपको वैसा ही करना चाहिए, क्योंकि किसी भी कारणवश हम अपने धर्म को नहीं छोड़ सकते। तभी राजा का बड़ा लड़का खेल कर घर लौटा तो अपने पिता और माता को चिंतित देखकर उनसे पूछ बैठा। उस लड़के की माता ने उसे सारा हाल कह सुनाया। तब लड़का बोला, पिताजी, आप चिंता ना करें, मैं अपना सिर देने के लिए तैयार हूँ। तब राजा ने अपने पुत्र का सिर काटने ही वाला था, तभी भगवान विष्णु जी अपने असली रूप में आ गए और राजा को वरदान दिया कि आपने किसी भी परिस्थिति में अपने धर्म को नहीं छोड़ा है तो मैं आपसे बहुत प्रसन्न हूँ, मांगिए क्या मांगते हो? तब राजा ने कहा, भगवान, आपका दिया मेरे पास सब कुछ है, अगर आप देना ही चाहते हैं तो मुझे वैकुंठ का वास दीजिए। भगवान जी की कृपा से राजा और रानी को वैकुंठ का वास मिला। जैसे भगवान विष्णु जी ने उस राजा और रानी को वैकुंठ दिया, वैसे सब किसी को देना, कहते सुनते सभी को वैकुंठ वास देना। जो यह कथा सुनते हैं उनकी सभी मनोकामना पूर्ण होती है। हमारी तरफ से देवउठनी एकादशी की सभी को हार्दिक बधाई। अगर आप मित्रों आपको यह कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पर जाकर आज आप तुलसी विवाह की कहानी भी सुन सकते हैं। राधे राधे दोस्तों।